नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं huns invasion of India. प्राचीन भारत के इतिहास में मध्य एशिया की एक क्रूर, हिंसक और बर्बर प्रजाति हुण के द्वारा चौथी से छठी शताब्दी के बीच में जो आक्रमण किए गए उन्हीं का इतिहास हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि इसका परिणाम क्या रहा, क्या इसकी सिग्निफिकेंस है। सबसे पहले हम जानते हैं कि हुण कौन थे। हुणों के इतिहास के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था जो मैंने कल ही अपलोड किया है। उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा जिसमें मैंने ये बताया है कि ये हुण कौन थे, कहाँ से आए थे, किस तरीके का जीवन जीते थे। ये वही हुण हैं जिन्होंने भारत, यूरोप और रोमन साम्राज्य के ऊपर चौथी से छठी शताब्दी के बीच आक्रमण किए हैं। ये वही हुण हैं जो कि पश्चिमी रोमन साम्राज्य के अंत का कारण बने हैं। वो रोमन साम्राज्य जो एक समय पे दुनिया का सबसे ताकतवर साम्राज्य था, उसके पतन का कारण ये हुण बने हैं। और भी कई सारी जर्मनिक ट्राइब्स ने इनके ऊपर अटैक किए। उसके अलावा भारतीय इतिहास की स्वर्णिम युग कही जाने वाली Gupta dynasty के पतन का कारण भी यही हुण बने हैं। तो इन हुणों के बारे में मैंने कई सारी बातें आपको बताई थी, किस तरीके का ये जीवन जीते थे, किस तरीके से लड़ाइयाँ लड़ते थे, किस तरीके की बर्बरता और दहशतता ये मचाते थे जहां जहां पे जाते थे। तो इनका इतिहास मैंने बताया है। हालांकि अगर आपने ये वीडियो देखा है तो इस वीडियो का जो मैं बना रहा हूं इसके आप दो तीन मिनट स्किप कर सकते हैं और आगे का पार्ट देख सकते हैं जिसमें हमने भारतीय इतिहास के बारे में बता रखा है। लेकिन अगर आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप जानिए कि हुण कौन थे, हुणों के बारे में जानते हैं। तो हुण जो थे वो सेंट्रल एशिया की एक ऐसी ट्राइब थी जो कि बहुत ज़्यादा हिंसक थी, बहुत ज़्यादा ब्रूटल थी, जो कि अपनी वॉर स्किल्स की वजह से यूरोप, एशिया और ईरान के बहुत बड़े भूभाग के ऊपर अपनी आतंकित गतिविधियां चलाती थी। चौथी से छठी शताब्दी के बीच इन्होंने पूरे इस रीजन को टेरिफाइड कर दिया था। ये अपनी घुड़सवारी सेना के लिए और अपनी तीरंदाजी युद्ध कला के लिए दुनिया भर में मशहूर थे। इन हुणों की दो ब्रांच थी। एक ब्रांच की मैंने उस वीडियो में बात कर ली है जिसमें रोमन साम्राज्य के ऊपर इन्होंने अटैक किया था, और दूसरी ब्रांच वो है जिस जो कि भारत की तरफ आ गई थी। एक ब्रांच रोमन साम्राज्य की तरफ चली गई और दूसरी India की तरफ आ गई। India की तरफ जो हुण आए उनको कॉमनली व्हाइट हुण कहा जाता है और हेप्लाइट हुण भी इनको कहा जाता है। तो दो ब्रांच आई थी वैसे India में हुणों की, एक हेप्लाइट ब्रांच और एक व्हाइट हुण ब्रांच। लेकिन भारत की तरफ आने वाली ब्रांच को मेनली व्हाइट हुण कहा जाता है। ये कुषाणों के इन्वेजन के 100 साल बाद भारत में आए थे। उसके बाद इन्होंने कुषाणों को भी हरा दिया था, गुप्ता वंश के कुछ शासकों को भी हराया था और फिर गुप्ता वंश के शासकों ने इनको भी हराया था। लेकिन गुप्ता वंश को इन्होंने इतना कमजोर कर दिया था कि उसके बाद गुप्ता वंश का भी पतन हो गया। अब बात करते हैं कि कौन थे हुण, कहाँ से आए थे। तो मैंने जैसा कि पिछले वीडियो में भी बताया था कि हुणों के ओरिजिन के बारे में आज दिन तक किसी को पता नहीं है। इन्होंने दुनिया में इतनी ज़्यादा दहशत मचाई, इतना बड़ा इन्होंने साम्राज्य भी बसाया था सेंट्रल यूरोप के अंदर, लेकिन उसके बावजूद भी दुनिया को ये नहीं पता कि ये हुण एक्चुअल में आए कहाँ थे।
कहाँ से आए थे? कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि ये लोग जो हैं ये शोंगनू पीपल थे, मतलब मंगोलियन पीपल थे जो कि इस क्षेत्र में रहते थे किसी समय पे। और ये मंगोलियन लोग जो हैं पहले के समय पे चाइना की हैन डायनेस्टी और किन डायनेस्टी के ऊपर अटैक करते थे, जिससे प्रोटेक्ट करने के लिए हैन डायनेस्टी ने इनके साथ कई सारी लड़ाइयाँ लड़ी हैं। और उसके बाद जो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना है उसका भी निर्माण इन्होंने इन्हीं से बचने के लिए किया था। और उसके बाद इन हैन डायनेस्टी के लोगों ने जब इन श्योंगनू लोगों को हरा दिया तो उसके बाद ये लोग जो हैं इस साइड मूव करने लग गए, इस तरफ माइग्रेट करने लग गए। माइग्रेट करने के लिए इनके पास दो रास्ते थे, एक तो ये यूरोप की तरफ चले गए और एक ब्रांच इनकी ईरान और India की तरफ आ गई। तो India और ईरान की तरफ जो ब्रांच आई उसको वाइट हुण कहा जाता है और इधर जो ब्रांच गई उसको यूरोपियन हुण ब्रांच कहा जाता है। तो जो यूरोपियन हुण की ब्रांच है उसको मैंने ऑलरेडी आपको कवर करा दिया है। उसके अलावा ये बात मैं यहाँ पे ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, कई सारे इतिहासकारों ने कहा है कि ये जो हुण लोग थे ये कोई एथनिक ग्रुप नहीं है, ये एक पॉलिटिकल कैटेगरी है जो कि एक नोमेडिक पीपल्स की होती है, जो कि घुमक्कड़ प्रजातियां हैं जो एक जगह टिकती नहीं है, जो कि जिनका काम ही है कि लूटपाट मचाना और उस क्षेत्र के लोगों को लूटना, वहां पे कुछ दिन रुकना और उसके बाद ये एक जगह से दूसरी जगह चले जाते थे। ये इनका तरीका होता था। तो एक थ्योरी तो ये कहती है कि बेसिकली हुण जो है यहाँ से आए थे और यहाँ से ही इस साइड गए हैं, India की तरफ भी आए हैं। लेकिन एक और थ्योरी है जो कि क्या कहती है, जो ये कहती है कि ये लोग जो हैं कजाकिस्तान के क्षेत्र से ओरिजिनेट हुए थे। कजाकिस्तान का ये जो क्षेत्र है यहाँ से कहीं से ये लोग माइग्रेट किए थे, एशिया से कहीं से लोग आए थे। कुछ लोग इसको आगे से भी मान लेते हैं, कुछ लोग कह देते हैं कि यहीं से आए थे। उसके बाद आने वाले समय में ये लोग जब यूरोप की तरफ चले गए और इनकी एक ब्रांच भारत की तरफ चली गई। यूरोप की तरफ जो ब्रांच गई थी उसका जो सबसे इंपॉर्टेंट रूलर था उसका नाम था अटिला द हूण। अटिला द हूण का इतिहास मैंने उस वीडियो में भी आपको बताया है। इसने कई बार रोमन साम्राज्य के ऊपर अटैक किए हैं, चाहे ईस्टर्न रोमन साम्राज्य की बात कर लो, चाहे वेस्टर्न रोमन साम्राज्य की बात कर लो, इनका भी मैंने इतिहास बताया है आपको। ये ईस्टर्न रोमन साम्राज्य है जिसको बैजेंटाइन एम्पायर भी कहा जाता है, जिसकी राजधानी कॉन्स्टेंटिनोपल थी। इसके ऊपर कई बार अटिला द हुण ने अटैक किया। इधर ये जो गोथ्स थे, जो ऑर्थोगोथ्स थे, विजिगोथ्स थे, इनके ऊपर भी इन उन्होंने अटैक किया है। इनके साथ मिलकर किसी भी तरीके से इन्होंने इस वेस्टर्न रोमन साम्राज्य को एक तरह से धराशायी कर दिया। तो ये इतने ताकतवर लोग थे, इस तरीके से रहते थे और घुड़सवारी के लिए दुनिया भर में मशहूर थे और अपने घोड़ों की पूजा करते थे और अपने घोड़ों से इतना प्रेम था इनको कि कई बार तो उनकी घोड़ों की पीठ पे ही ये सो जाया करते थे। ये खेतीबाड़ी नहीं करते थे, घुमक्कड़ प्रजातियां थी, बहुत कम खेतीबाड़ी करते थे, लेकिन पशुपालन ये करते थे। जिस क्षेत्र में जाते थे वहां पे कुछ ज़्यादा समय के लिए सेटल नहीं होते थे, उसके बाद ये वहां से निकल के किसी दूसरी जगह चले जाते थे, वहां पे जाके लोगों के साथ मारकाट मचाते थे। इस तरीके की ये घुड़सवारी सेना रखते थे और उसके बाद लड़ाइयाँ लड़ते थे। इनकी लड़ाई जो थी उसकी तो कोई सीमा ही नहीं है, इतनी ब्रूटैलिटी, इतनी हिंसात्मक तरीके से लोग लड़ते थे कि इनके रास्ते में जो गांव आया, शहर आया, टाउन आया, या फिर कोई भी प्रोविंस आया उसको पूरी तरह से तबाह कर देते थे, जला देते थे, औरतें बच्चे बूढ़ों को भी मार देते थे, काट देते थे और जो बच जाते थे उनको गुलाम बना लेते थे। और इसी वजह से दुनिया भर में जहां जहां हुण गए उनका डर का माहौल लोगों के बीच में फंस गया। हर आदमी उनसे डरता था। इनका मेन वेपन था डर। डर के नाम पे ये लोगों को जाके कन्विंस भी कर लेते थे, उनसे सोना चांदी ले लिया करते थे। इवन इन्होंने कई बार रोमन साम्राज्य से वसूली करी है, रैंसम लिया है, पैसा लिया है कि हम आपके ऊपर अटैक नहीं करेंगे, अगर आपने हमें पैसा नहीं दिया तो हम आपके शहरों को, आपके गांवों को बर्बाद कर देंगे। तो हुणों का जो डर था उससे लोग डरते थे, इनकी तानाशाही चलती थी और इतनी ज़्यादा क्रूरता ये लोग अपनाते थे जिससे लोग इनके सामने पहले ही हाथ जोड़ देते थे कि हमसे लूटमार करने की ज़रूरत नहीं है, हम आपको पहले ही पैसा दे देंगे। तो इस तरीके के ये योद्धा थे और इन्होंने एक समय पे इतना बड़ा साम्राज्य भी इस्टेब्लिश किया है। ये हुण साम्राज्य जो दिख रहा है आपको यूरोप और एशिया तक फैला हुआ, ये इनका साम्राज्य था। अटीला द हुण के टाइम पे ये सबसे अपनी एक्सटेंड पे पहुंचा था। अटीला की डेथ के बाद जो यूरोप के अंदर हुण साम्राज्य था वो समाप्त हो गया। अब बात कर लेते हैं फाइनली भारत की। भारत के ऊपर इन्होंने क्यों अटैक किए और भारत में उस समय किस तरीके की पॉलिटिकल स्थिति थी। तो भारत उस समय Gupta dynasty के रूलर्स के द्वारा रूल किया जा रहा था। Gupta dynasty के रूलर्स के बारे में मैंने कई सारे वीडियोस बनाए हैं, जिसमें चंद्रगुप्त प्रथम, जिसको true founder of Gupta dynasty कहा जाता है, उसके बाद Samudragupta, चंद्रगुप्त द्वितीय और स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त जैसे कई राजा इसमें हुए हैं। इस डायनेस्टी की शुरुआत यहाँ से हुई थी, ये Gupta dynasty के शासकों का एरिया है। लेकिन उसके बाद ये जो क्षेत्र है ये बढ़ता चला गया और ये जो क्षेत्र आपको दिख रहा है भारत का साठ पैंसठ सत्तर प्रतिशत जो भूभाग है इसके ऊपर गुप्ता वंश के शासकों ने रूल किया है और इन्होंने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीके से रूल किया है। Samudragupta के समय पे कई सारे ऐसे क्षेत्र थे जो कि गुप्ताओं के अंडर काम करते थे। गुप्ता शासकों ने इन्होंने अपने कंट्रोल में ले लिया था। तो मैं आपको एक बार और एक मैप दिखा दूं देता हूं। ये जो मैप है ये गुप्ता वंश के शासकों का रूल है, मतलब आपको इसमें दिखेगा Western India, ईस्टर्न India, उत्तर भारत और साउथ इंडिया का भी कुछ भाग सब इसमें शामिल है। अगर कुछ हिस्सा अगर आप इसमें छोड़ दिया जाए, इसमें चालुक्य डायनेस्टी, वतापी डायनेस्टी, इनको छोड़ दिया जाए, नर्मदा नदी के साउथ वाला हिस्सा जिसमें पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को हराया था, वो वाला क्षेत्र, सॉरी वो तो वर्धन डायनेस्टी में चला गया मैं, सॉरी। तो ये वाला जो क्षेत्र है ये कंट्रोल में था साउथ इंडिया के रूलर्स के, और बाकी पूरा जो है गुप्ता वंश का शासक था इंडियन सब कॉन्टिनेंट के ऊपर। तो ये जो समय था उस समय इनका रूल, जो हुण लोग हैं इनका अटैक होने शुरू हो गए थे। गुप्ता वंश के शासन पीरियड को भारत में स्वर्णिम युग कहा जाता है, गोल्डन पीरियड कहा जाता है। इसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया था कि क्यों इन्होंने कला, साहित्य, संस्कृति के क्षेत्र में कितना कुछ काम किया जिसकी वजह से इसको पूरे प्राचीन भारत के इतिहास का गोल्डन पीरियड कहा जाता है। तो उस समय इनका शासन पूरे Western India, साउथ इंडिया के कुछ हिस्सों में और नॉर्थ इंडिया और ईस्ट इंडिया में फैला हुआ था। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे क्या है, Gupta dynasty का डिक्लाइन होना शुरू हुआ। डिक्लाइन कैसे हुआ? इनके कमज़ोर रूलर जब आए, Samudragupta एक सबसे ताकतवर राजा माने जाते हैं, उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय भी राजा बने, उसके बाद धीरे धीरे करके ये डायनेस्टी जो है इसमें कुमार गुप्त राजा बने हैं, स्कंदगुप्त राजा बने हैं। उस समय इन हुणों ने भारत के ऊपर अटैक करने शुरू कर दिए थे। Samudragupta के समय पे भी कुछ अटैक हुए थे, लेकिन Samudragupta बहुत ताकतवर राजा थे, उन्होंने हुणों को कभी नहीं बख्शा। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे करके इन हुणों ने भारत के कई हिस्सों के ऊपर कंट्रोल किया। Jammu Kashmir, Himachal, Rajasthan, Punjab और कुछ पार्ट Malwa के इन्होंने कंट्रोल में लिया। और इनके जो मेन लीडर थे उस समय जिन्होंने भारत के ऊपर अटैक किया और जिनको सक्सेस मिली, उसमें एक तो था तोरमण, तोरमाण जो था और इसका बेटा जो मिहिरगुल या मिहिरकुल इसको कहा जाता है, ये दो प्रोमिनेंट लीडर थे जिनके आपको अलग-अलग अभिलेखों और अलग-अलग सिक्कों में इनके बारे में पता चलता है कि किस तरीके के रूलर थे, किस तरीके से इन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी हैं भारत में आके और कितनी इनको सक्सेस मिली और कितनी इनको लड़ाइयों में हार का सामना करना पड़ा। तो ध्यान रखिएगा, दो हुन रूलर जो हैं भारत में आए थे इंपॉर्टेंट, एक तो तोरमण और एक मिहिरकुल। इस मिहिरकुल को भारत का अटीला कहा जाता है। अटीला वो जो हुण शासकों में सबसे ताकतवर था, उसमें भारत का अटीला जो है वो मिहिरकुल को, मिहिरगुल को कहा जाता है। और उस समय आपको और मैं पीछे जाता हूं जो मैंने अभी आपको मैप दिखाया था। देखिए प्राचीन भारत में क्या होता है, भारत में कई सारे विदेशी आक्रमणकारियों ने अटैक किया है। उसमें पहले ग्रीक लोग आए थे जो नंदा डायनेस्टी के समय भारत में आ गए थे जब महाजनपद पीरियड चल रहा था। उसके बाद ग्रीक के बाद यहाँ पे इंडो सीथियन भी आए, कुषाण भी आए, उसके बाद यवन भी आए, उसके बाद ये हुण भी आए। कई सारे लोग भारत में आए हैं विदेशी आक्रमणकारी। कई सारे लोग जो हैं वो आक्रमण करके वहाँ से लूटमाट करके चले जाते थे और कई सारे लोग जो हैं यहीं पर रुक गए। प्राचीन भारत में ज़्यादातर जो लोग आए उनका शासन करने का ही मकसद था। कई लोग शासन कर पाए हैं, कई नहीं कर पाए। इंडो सिथियन भी भारत में आके बस गए, कुषाण भी भारत में आके बस गए और इन्होंने अपनी राजधानी इस पुरुषपुरा को बना लिया था जो आज के समय पाकिस्तान का पेशावर वाला हिस्सा है। तो कुषाण वंश के बारे में मैंने आपको वीडियो में बताया था, कनिष्क के बारे में भी बताया था। तो एक समय जब था कुषाण डायनेस्टी बहुत पावरफुल हुआ करती थी, लेकिन उसके बाद कुषाण डायनेस्टी जो है ये भी धीरे धीरे डिक्लाइन कर गई और इसी कुषाण डायनेस्टी के अधीनता में काम करने वाले Gupta dynasty के रूलर्स जो थे, जिसमें श्री गुप्त और घटोत्कच जैसे रूलर थे, धीरे धीरे वो इंडिपेंडेंट रूलर बन गए और चंद्रगुप्त प्रथम के समय पे ये Gupta dynasty जो है ये एग्जिस्टेंस में आई। इनकी राजधानी पाटलिपुत्र और इनका एक इंपॉर्टेंट शहर प्रयाग था। उसके बाद इस Gupta dynasty ने एक्सटेंड करना शुरू कर दिया। Gupta dynasty जो है पावरफुल होती चली गई। Samudragupta के समय ये साम्राज्य जो है अपने सबसे बड़े एक्सटेंड पे पहुंचा, जेनिथ पे पहुंचा। फिर चंद्रगुप्त द्वितीय ने इसको थोड़ा और एक्सटेंड किया और ये साम्राज्य जो है 450 के आसपास अपने पीक पे था।
450 एडी के आसपास का समय चल रहा है ये इस समय। इस समय राजा जो है कुमारगुप्त बन गया था। कुमारगुप्त के बाद उसका आने वाला जो रा, उसके बाद जो राजा बना 455 457 के आसपास वो बना स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त जो है वो भारत के Gupta dynasty का आखिरी ताकतवर और आखिरी महान राजा माना जाता है। तो ये कुषाण डायनेस्टी तो पहले ही कमजोर हो चुकी थी, फिर Gupta dynasty पावरफुल हुई। तो धीरे धीरे जो ये हुण जो थे, जो कि मध्य एशिया से आए थे और भारत के वेस्टर्न पार्ट के ऊपर इन्होंने अटैक करना शुरू किया था, तो सबसे पहले ये जो कमजोर कुषाण बचे थे इनको हराना शुरू किया और ये वाला जो हिस्सा है इसको अपने कंट्रोल में लिया। और यहाँ पे भी आने वाले समय में अभी आप जानते हैं कि इस समय आते आते कुषाणों का तो सिर्फ नामो निशान बचा था, ये तो Gupta dynasty की अधीनता में काम कर रहे थे। तो इस क्षेत्र में बेसिकली रूल तो गुप्ताओं का ही था, इनडायरेक्टली था या डायरेक्टली था, दोनों तरीके से इन्होंने रूल किया है। कुछ राजाओं को अपने अधीनता में इन्होंने काम करवाया है, कुछ फ्यूडल लॉर्ड्स यहाँ पे काम कर रहे थे, तो उनको इन हुणों ने हराया। कई सारे हुण जो है उनसे हारे भी, उनकी बात हम आगे करेंगे। तो इस क्षेत्र को अपने कंट्रोल में लेना शुरू कर दिया। लेकिन उस समय जो स्कंदगुप्त जो राजा था वो सबसे ताकतवर राजा हुआ करता था उस भारतवर्ष का, उस समय गुप्ता वंश का भी एक ताकतवर राजा उसको माना जाता है। तो ये और आप देख लीजिए मैप, जिसमें आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि गुप्ता शासकों ने भारत के ऊपर रूल किस तरह से किया है। ये वो समय था जो आपको डीप ग्रीन कलर का मैप दिख रहा है, ये वो था समय जब गुप्ता शासकों ने अपने साम्राज्य की नींव रखी थी। उसके बाद Samudragupta ने अपने साम्राज्य का विस्तार किया, वो हल्का ग्रीन कलर का मैप है जो इनके कंट्रोल में आया। फिर ये वाला जो क्षेत्र है ये ट्रिब्यूटरी स्टेट बन गए Samudragupta के सामने, इन्होंने घुटने टेक दिए और ये वैशाल स्टेट बन के रह गए। उसके बाद ये जो येलो कलर में आपको मैप दिख रहा है ये कुमारगुप्त और चंद्रगुप्त सेकंड के समय पे इनके साम्राज्य में विस्तार हो गया। Samudragupta ने इसको भी अपने कंट्रोल में ले लिया, इस क्षेत्र को भी अपना ट्रिब्यूटरी बना लिया। तो बेसिकली Samudragupta ये नहीं है कि पूरे भारत का शासक अपने आप बनना चाहता था, उसका था कि मेरी अधीनता सभी स्वीकार कर लो, राजा मैं रहूंगा सबसे ऊपर, तुम मेरे अंडर राजा रहोगे। तो ये इन्होंने काम करना शुरू कर दिया था। और भारत के ऊपर अब ये देखें तो 60-70% भूभाग के ऊपर गुप्ताओं का ही रूलर रूल था। उसके बाद ये जो हुण थे ये भारत में एंटर करने लग गए, Punjab की तरफ से, Kashmir की तरफ से, और नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर के ऊपर गुप्ता शासक जो थे वो इनसे अपने साम्राज्य को प्रोटेक्ट करने में पूरी तरह से सफल नहीं हो पाए। स्पेशली गुप्ता वंश के जो उस समय के अंदर जो शासक काम कर रहे थे, जो महाराज काम कर रहे थे, जो सामंत काम कर रहे थे, उन्होंने इन हुणों को रोकने में नाकामयाबी उनको मिली। तो चार सौ अट्ठावन के आसपास पहला इन्वेजन हुआ। दो बड़े मेजर इन्वेजन हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। एक तो चार सौ अट्ठावन में जो हुआ, इस समय हेप्टाइल और जो वाइट हुण की जो ब्रांच थी, इन्होंने भारत के ऊपर अटैक करना शुरू किया। और भारत के इतिहास में और ना केवल भारत के इतिहास में बल्कि उस समय जो हुण थे, चाहे वो यूरोप के हुण हों चाहे एशिया की तरफ अटैक करने वाले हुण हों, उनको कोई नहीं हरा पा रहा था। लेकिन एक राजा था जिसने हराया, वो था स्कंदगुप्त। स्कंदगुप्त वो ऐसा एकमात्र राजा था एशिया और यूरोप का जिसने इन हुणों को हराया और इस समय अपने राज्य को प्रोटेक्ट करने में उसको सफलता हासिल हुई। तो चार सौ अट्ठावन के अंदर जो अटैक हुआ था हुणों के द्वारा, उसमें वो सफल नहीं हो पाए। और उस समय जो तोरमन था वही राजा हुआ करता था, हुणों का लीडर वही हुआ करता था। तो फिर क्या होता है, सेकंड इन्वेजन होता है और सेकंड इन्वेजन के लिए हुण वेट करते हैं, स्कंदगुप्त की मृत्यु का वेट करते हैं। स्कंदगुप्त जो इतना ताकतवर राजा था उसके सामने इन हुणों की हिम्मत नहीं हुई कि वो अटैक कर पाएँ। उसके बाद जब स्कंदगुप्त की डेथ हो गई तो उसके बाद जो रूलर जो भी आए Gupta dynasty के, वो इतने ताकतवर नहीं थे। उसके बाद भानुगुप्त आए, कोई विष्णुगुप्त आए और अलग-अलग गुप्त राजा आए हैं, लेकिन वो इतने ताकतवर नहीं थे और इतने इंपॉर्टेंट भी नहीं हैं। उन राजाओं के समय इन हुणों ने कई सारे अटैक किए हैं। उसमें जो चार सौ सत्तर का इन्वेजन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस समय जो इन्होंने अटैक किया उस समय जो राजा था वो था मिहिरकुल। मिहिरकुल आ गया था। उसके पहले जो माना जाता है कि मिहिरकुल के चार सौ सत्तर के समय तो इसका बाप मिहिरकुल का जो पिता था, जिसके बारे में मैंने अभी बताया था, नाम भूल गया मैं वापस उसका, ये क्या नाम था इसका, हाँ तोरमण। तोरमण जो था ये जिंदा था, तोरमण ने उस समय अटैक किया और मिहिरकुल भी उस समय जवान हो चुका था, उसने भी साथ में मिलकर अटैक किया। तो उसने जब अटैक किया तो जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है भारत का, जिसमें Punjab Kashmir वाला जो हिस्सा है वो धीरे धीरे करके इन्होंने जीत लिया और कुछ ईस्टर्न पार्ट ऑफ जो Malwa क्षेत्र का जो ईस्टर्न भाग है उसको भी अपने कंट्रोल में ले लिया। और उस समय जो मिहिरकुल था इसी को इंडियन अटीला कहा जाता था। अटीला की तरह इसने भी बहुत बड़ा शासन फैला लिया था। तो फाइनली ये वो पीरियड आता है जिसमें Gupta dynasty जो है ये तो कमज़ोर हो गई है, कुषाणों का नामो निशान बढ़ चुका है और उसके बाद जो वाइट हुन्स और जो हेप्टाइल ब्रांच है इसने इतना बड़ा साम्राज्य यहाँ पे स्टैब्लिश कर लिया। एशिया का बहुत भाग इनके कंट्रोल में आ गया और ये वाला जो हिस्सा है ये भी भारत का इन्होंने अपने कंट्रोल में ले लिया, जिसमें आपको Kashmir दिखेगा, Punjab दिखेगा, Rajasthan का कुछ पार्ट दिखेगा, Malwa का कुछ क्षेत्र दिखेगा। ये जो क्षेत्र है ये इन्होंने अपने कंट्रोल में ले लिया था बेसिकली। अब क्या होता है, चार सौ सत्तर के इन्वेजन में तोरमण जो है उसका बेटा जो मिहिरकुल जो है वो धीरे धीरे आगे चल के पाँच सौ पाँच में, और कई लोग कहते हैं कि पाँच सौ पंद्रह में राजा बना था मिहिरकुल। तो ये राजा बनता है और ये और भी टायरेंट होता है और, और भी डिस्ट्रॉयर होता है, बहुत ज़्यादा मतलब क्रूल तरीके से ये अटैक करता है। और ये इसने एक तरह से एक बार के लिए तो Gupta Empire को हटा दिया था और टेम्परली ओवरथ्रू कर दिया था। और उसके बाद जो सियालकोट है आज के समय पाकिस्तान, उस समय इसको सकाल कहा जाता था, इसको अपनी राजधानी बना लिया था मिहिरकुल ने और मिहिरकुल बन गया था राजा। उसके बाद मिहिरकुल को दो राजाओं ने हराया भी है, यशोदा वर्मन, विष्णु वर्मन, जो एक Malwa, वेस्टर्न Malwa के राजा हुआ करते थे, जो कि Gupta dynasty के अधीन ही फ्यूडल लॉर्ड हुआ करते थे, उन्होंने हराया है। तो ये बात यहाँ पे लिखी हुई है, कई सारी इतिहास में की चीज़ों में मेंशन है। और नरसिंह गुप्ता जो बालादित्य था, जो एक बार के लिए तो हार गया था इन हुणों से, लेकिन उसके बाद उसने रिटेलिएट किया। उसके बाद इन्होंने मिल के यशो यशोदा वर्मन के साथ मिलके इन हुणों को हराया है। तो ये लड़ाइयाँ इनकी चलती रही हैं, लेकिन फाइनली हुण जो हैं उन्होंने भारत के और एशिया के एक बहुत बड़े भूभाग के ऊपर अपना साम्राज्य विस्तार किया था, जिसमें नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट जो भारत का फ्रंटियर है वो इनका पूरा कंट्रोल में आ गया था। और Gupta dynasty जो है वो धीरे धीरे कमज़ोर होती जा रही थी। इनके अंदर जो फ्यूडल लॉर्ड्स थे वो भी अब विरोध करने लग गए थे और गुप्ता साम्राज्य जो है 550 आते आते पूरी तरह से समाप्त हो गया था, डिक्लाइन कर गया था। ये मिहिरकुल का साम्राज्य है। मिहिरकुल जो जिसके सिक्कों के ऊपर और अभिलेखों के ऊपर इस तरीके की तस्वीरें और इस तरीके की मूर्तियां मिलती हैं, ये मिहिरकुल का साम्राज्य है। ये हुन डायनेस्टी के रूलर जो भारत में आए थे उनमें सबसे ताकतवर राजा माना जाता है। इसने कई सारे विष्णु टेम्पल भी बनाए। ये भारत में जब आया था उसके बाद इसने वैष्णव धर्म को अपना लिया था। इसके पिता ने भी, तोरमल ने भी विष्णु धर्म को अपना लिया था, उसने भी कई विष्णु धर्म के टेम्पल्स का निर्माण करवाया। लेकिन ये बौद्ध धर्म और जैन धर्म के खिलाफ था। बौद्ध धर्म की कई सारी मोनेस्ट्रीज को इन उसने तुड़वाया है। इवन जो कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय बनवाया था उसके ऊपर भी इसने अटैक किया, उसको भी तोड़ने की कोशिश करी। नालंदा विश्वविद्यालय को एक बार नहीं कई बार तोड़ा गया है। एक तो बख्तियार खिलजी ने तो आगे चल के मध्यकालीन युग में तोड़ा है, उसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था, तो वो भी आप जरूर देखिएगा। तो इस मिहिरकुल ने भी नालंदा विश्वविद्यालय और बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज के ऊपर कई सारे अटैक किए हैं। इस लड़ाइयों का अंततः रिजल्ट क्या रहा? रिजल्ट ये रहा कि भाई एक तो गुप्ता वंश जो कि भारतीय इतिहास की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डायनेस्टी थी, जिनके एरा को हम golden era of Indian history कहा कहते हैं, उनका अंत हो गया। और स्कंदगुप्त के बाद कोई ऐसा ताकतवर रूलर हुआ नहीं जो कि इन हुणों का सामना कर पाए और इन हुणों को भारत से खदेड़ के बाहर तक भगा सके। स्कंदगुप्त ही ऐसा लास्ट राजा था जिसने ये करने में सफलता हासिल करी थी। लेकिन उसके बाद इनका इन्वेजन हुआ, Gupta dynasty जो है कमज़ोर पड़ गई। कमज़ोर होने के बाद जिस क्षेत्र में वो रूल कर रहे थे वहाँ पे भी कई जो इनके अंडर फ्यूडल लॉर्ड काम कर रहे थे, जो सामंत इनके अंदर काम कर रहे थे, वो एम्बिशियस हो गए और उन्होंने इनके खिलाफ रिबेल कर दिया और गुप्ता वंश जो है वो धीरे धीरे समाप्त हो गया। उन्होंने गंधार, सेंट्रल Punjab और कुषाणों के क्षेत्र में पूरा तरह से कंट्रोल कर लिया था और कुषाण डायनेस्टी जहाँ पे एक समय रूल करती थी वहाँ अब हुण करने लग गए थे। तोरमाल जो है इसने नॉर्थ India के Malwa क्षेत्र तक कंट्रोल किया है और मिहिरकुल ने उससे भी आगे तक जाके नॉर्थ वेस्ट के एक लंबे क्षेत्र तक लगभग 30 साल तक इसने रूल किया है। और 542 एडी में जब मिहिरकुल की मृत्यु हो गई और ये मारा गया, Kashmir के जो आसपास के जो प्लेन्स है वहाँ पे इसको खदेड़ दिया गया था। उसके बाद हुणों की जो पॉलिटिकल पावर है वो डिक्लाइन कर गई। उसके बाद जो आने वाले समय में राजपूत किंगडम थे उन्होंने इनको हरा दिया और धीरे धीरे करके ये लोग हार गए।
उसके बाद क्या होता है, तोरमण के बारे में, इनके बारे में जान लेते हैं कि क्या इसके सिग्निफिकेंस क्या है, इम्प्लीकेशंस क्या है। तो जैसे कि मैंने बताया, Gupta dynasty को समाप्त कर दिया, राजपुताना यानी Rajasthan, Kashmir और जो दोआब क्षेत्र है, दिल्ली जम, गंगा जमुना क्षेत्र का जो दोआब क्षेत्र है, Malwa रीजन है, इसको अपने कंट्रोल में ले लिया था। महाराजा अधिराज की उपाधि लेते थे, इसका मतलब ये इंडिपेंडेंट राजा थे, किसी की अधीनता में काम नहीं करते थे। उसके बाद इन्होंने भारत के जो हिंदुइज्म के के अंदर के जो सेक्ट हैं, चाहे वो वैष्णविज्म है, शैविज्म है, इनको अपनाना शुरू कर दिया और यहीं के कल्चर और यहीं के ट्रेडिशन में ये घुल मिल गए। और आज के समय में भी इनको आप इनको ढूंढेंगे, इनके अगर जीन्स को ढूंढेंगे तो अलग-अलग जातियों में ये मिल जाएंगे। तो मतलब हुण जो हैं यहाँ पे जो रह गए थे, कुछ तो भाग गए वापस मिहिरकुल के बाद, लेकिन जो रह गए वो यहाँ पे साथ मिल गए। कई सारे कॉइन और कई सारे अभिलेख आपको मिलते हैं जिनमें इनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो इस तरीके के आपको कॉइन्स मिलते हैं तोरमन और तोरमन और मिहिरकुल के। और एक जो ईरान बोर इंस्क्रिप्शन है तोरमन का, ये भी मिलता है मध्य प्रदेश में। इसमें भी कई सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है कि उन्होंने भारत के ऊपर किस तरह से अटैक किया, किस तरीके से गुप्ता रूलर्स ने इनका सामना किया, फिर किस तरीके से इनकी लड़ाइयों में किसकी जीत किसकी हार हुई, ये भी इसके अंदर आपको पता चलता है। तो बहुत सारी चीज़ें इसमें मिलती हैं। और पाटलिपुत्र जो कि एक समय बहुत ही पावरफुल सिटी हुआ करता था, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टाउन हुआ करता था, जो कि मौर्यों की डायनेस्टी, मौर्यों के समय से ही राजधानी रही है पूरे भारत की उस समय की, वो इतना कमज़ोर पड़ चुका था क्योंकि इन उन्होंने इतने सारे अटैक करे, इन कई सारी राजधानियों को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया और पाटलिपुत्र अब एक छोटे से गांव में तब्दील हो गया था और आसपास का जो पूरा क्षेत्र है वो टूट के बिखर चुका था। तो ये है। उसके बाद पाटलिपुत्र का फिर से पुनर्निर्माण किया गया। उसके बाद मिहिरकुल जो कि हिंदुइज्म को तो अपनाता था लेकिन बौद्ध धर्म के साथ नफरत करता था, बौद्ध धर्म के कई सारी मोनेस्ट्रीज को इसने तुड़वाया है। नरसिंहगुप्त बालादित्य और यशोवर्मन ने फाइनली मिहिरकुल को 542 में हराया और उसके बाद मिहिरकुल जो है ये फाइनली भारत से इसके साथ की जो सेना है वो भाग गई, मिहिरकुल इसमें मारा गया और ये हुणों की जो है आखिरी और सबसे खतरनाक हार थी। उसके बाद इनका जो राजनीतिक साम्राज्य है वो समाप्त हो गया, लेकिन हुण जो भारत में रह गए थे वो रह गए और यहाँ ही मिलके इन लोगों के साथ रहने लग गए। ये मिहिरकुल का साम्राज्य जो कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। उसके बाद इसका सिग्निफिकेंस क्या है? सिग्निफिकेंस तो सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है कि भारत से एक बहुत ही बड़ी विरासत जो Gupta dynasty की विरासत थी और उनका जो साम्राज्य है उसको समाप्त करके फ्यूडलरीज जो सामंत थे उनके हाथ में सत्ता चली गई और अब वो छोटे-छोटे साम्राज्य बना के रहने लग गए थे। कुछ साम्राज्य जो आने वाले समय में ताकतवर भी हुए, जैसे कि आप जानते होंगे कि हर्षवर्धन का जो साम्राज्य है, पुष्पभूति डायनेस्टी जो है वो धीरे-धीरे करके आगे पावरफुल डायनेस्टी बनी और हर्षवर्धन के समय उन्होंने उतने ही बड़े भूभाग के ऊपर रूल किया जितना Gupta dynasty के रूलर्स ने किया है, लगभग उतना ही किया, उससे थोड़ा छोटा साम्राज्य आप मान सकते हैं। गुप्ताओं के समय पे रोमन साम्राज्य के साथ जो ट्रेड होती थी उस, उसमें वीकनेस आई और वो ट्रेड नहीं हो पा रही थी इन हुणों के अटैक की वजह से, जिसकी वजह से भारत का इकोनॉमिक और कल्चरल जो सिटीज़ थी उस समय पाटलिपुत्र और उज्जैन जैसी सिटीज़ जो थी, इनकी ग्लोरी जो है वो लॉस्ट हो गई, ये गुम हो गई। अब ये शहरों की सिग्निफिकेंस कम हो गई थी। उसके बाद जो सबसे सिग्निफिकेंट इफेक्ट है इस पूरे इन्वेजन का और इस पूरे प्रक्रम का, प्रकरण का, वो ये है कि भारत में ये जो लोग आए थे, जो भी प्रजातियां आई थी, जो हिंसक प्रजातियां आई थी, वो भारत में आके रहने लग गई थी और उनके साथ साथ कई सेंट्रल एशिया से और भी प्रजातियां भारत में आने लग गई और वो भारत के नॉर्थ और वेस्ट वाले पार्ट के अंदर आके रहने लग गई, जिसकी वजह से रेशियल मिक्सचर हो गया। भारत के कई सारे लोगों के साथ ये लोग रहने और घुल मिलने लग गए, जिसकी वजह से आपस में ये मिल गए और मिलने की वजह से आज के समय में भी आपको लोकल पॉपुलेशन में इनके कुछ अंश मिलेंगे। जैसे कि हुण जो हैं उन प्रजाति के लोगों का आज के समय माना जाता है कि गुज्जर जो लोग हैं जो आपके Rajasthan और मध्य प्रदेश और इस क्षेत्र में पाए जाते हैं, ये इन्हीं हुणों के वंशज हैं। उसके अलावा कुछ राजपूत फैमिलीज़ में भी इनके जीन्स पाए जाते हैं, तो वो लोगों में भी ये जो हैं मिक्स हो गए। सभी में नहीं, लेकिन कुछ लोग जो एंसेस्टर्स हैं वो राजपूत फैमिली के कुछ एंसेस्टर्स जो हैं वो हुणों से आते हैं। तो ये लोग जो हैं इनका साम्राज्य जो है वो अंत हो चुका था पाँचवीं शत-, छठी शताब्दी के मध्य पीरियड आते आते, लेकिन ये लोग गुप्ताओं के समय, गुप्ताओं का भी अंत वहीं पे आया और हुण आने के बाद भी उनका भी अंत वहीं पे आया, लेकिन गुप्ताओं को इन्होंने कमज़ोर कर दिया था और उनका साम्राज्य भी पतन हो गया। ये भी एक ज़्यादा लंबे समय तक टिक नहीं पाए, लेकिन इन्होंने कई लम-, काफ़ी लंबे समय तक भारत में एक दहशत का माहौल बना के रखा और कई सारी लड़ाइयाँ लड़ी और कई सारी मोनेस्ट्रीज, बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज को तुड़वाया। ऐसे काम इन्होंने किया है। कुछ फैक्ट्स की बात कर लेते हैं। तोरमण और मिहिरकुल दोनों का नाम आपको ध्यान रखना है। इन्होंने महाराजा अधिराज की उपाधि ली थी, वैष्णव धर्म को ये अपना लिया था इन्होंने भारत आने के बाद। मिहिरकुल ने भी हिंदुइज्म को अपना के वैष्णविज्म को अपना लिया था। कई सारी बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज और नालंदा यूनिवर्सिटी को तोड़ने की इन्होंने कोशिश करी है और जो Gupta dynasty है उसका अंत करने में अहम भूमिका निभाई है। यही कुछ इंपॉर्टेंट इसकी सिग्निफिकेंस है। होपफुली आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा और आने वाले वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next class.